वेल हलो वीवर्स तो कैसे हो आप सभी दोस्तों आज हम बात करने वाले एक अपकमिंग कॉम्पैक्ट एस्यूवी के बारे में जो में भी आ सकती है ऑक्टोबर में एंड या फिर में भी जा सकती है एकस्टेंट होकर 2022 तक जा सकती है लेकिन देखते हैं क्या बनता है इसका इ तरफ से लॉंच की हुई माइक्रो एस्यूवी है जोस्तों जिसकी लॉंच डेट मानी जा रही है औक्टोबर 2021 तक यह में भी लॉंच हो सकती है में नेक्स्ट मन तक यह लॉंच हो जाए और पिर में भी एक्स्टेंट कर जाए जिसकी प्राइसिंग डीटेल्स के अगर हम करें तो LE 성plex बात निसकी भी लॉड़ें गरॉंच रहें थे ङहां ऑ राटकी लैगे हम रहे जोईगा के बात है तोस्तों मील सकता है वन्पॉइंट्ट का ऐन्ट में प्रस किलेंटर डीजेल एंजन सिर्फ मैनिव मैनियन रहेगी ए गाड़ी एंड इसका जो डारेश легग व पावर ट्रेंगे बारे में कुछ इंफर्मेशन आई इसके कॉंपेटिशन की बात करते हैं कि इसके कॉंपेटिशन में उतर सकती है गाडी तो धोस्तों यहां पर हम बात करें कॉंपेटिशन की तो यहां हमें देखने मिल जाएगा महिंदरा के यूपे-100-NXT इन दोनों के competition में हो सकती है टाटा की HBX एंड मेबी ये टाटा की HBX इन दोनों को ही बीट कर जाए इंडियन मार्केट के अंतर सो लेट सी कि क्या होता है इंडियन मार्केट में लांच होने के बाद टाटा एजबी एक्स का माइक्रो एस्वी का एंड दोस्तों अगर प्राइजिंग डीटेल्स के बाद करें तो रेनॉल्ड की काईगर एंड निसान की मैगनाइट को भी मात दे सकती है ये टाटा की माइक वैसे ही आपको इस चैनल के उपर इसका नोटिफिकेशन जरूर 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 मिल जाएगा दोस्तों वीडियो अगर पसंद आ है वीडियो को लाइक कीजिए चैनल सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट बॉक्स मों बताइए वीडियो कैसा लगा